दोस्तों, अगर आप अपने फेसबुक अकाउंट को परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं फेसबुक से, कि वो अकाउंट आपका किसी को भी दिखाई ना दे, उसको आप कभी भी यूज ना कर पाएँ, तो आप परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं, तो आज की वीडियो में आपको Facebook Account Delete करने का न्यू प्रोसेस बताने वाला हूं, यानी कि नया तरीका बताने वाला हूं, क्योंकि फेसबुक पर न्यू अपडेट्स आने के बाद सारे ऑप्शंस इधर से उधर हो गए हैं। कुल मिलाकर आपको न्यू अपडेट्स आने के बाद facebookdelete करने का ऑप्शन नहीं मिल रहा होगा। तो आज की वीडियो में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं कि फेसबुक अकाउंट को डिलीट कैसे करना है परमानेंटली। बस वीडियो को एंड तक देख लेना और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलते हैं डायरेक्ट मोबाइल फोन की स्क्रीन पर और आपको दिखाता हूँ फेसबुक अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कैसे करना है। तो यहाँ पर आप सामने मेरे मोबाइल फोन की स्क्रीन देख रहे होंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। फेसबुक एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपको उसी अकाउंट को लॉगिन करके रखना है जिस अकाउंट को आप परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं, क्योंकि बिना लॉगिन करे आप अपने अकाउंट को डिलीट नहीं कर सकते हैं। क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोग हैं जो मेरे पास comment करते हैं, वो पूछते हैं कि भाई मैंने दो साल पहले अकाउंट बनाकर बनाया हुआ था, उसका मैं पासवर्ड भूल गया हूँ, उसको लॉगिन नहीं कर पा रहा हूँ, तो उसको कैसे डिलीट करूँ। भाई वो डिलीट नहीं होगा जब तक आप किसी भी अकाउंट में लॉगिन नहीं होंगे, तब तक वो अकाउंट डिलीट नहीं हो सकता है। तो आपको क्या करना है, फेसबुक एप्लीकेशन ओपन किया, अब आपको ऊपर राइट ऑफ कॉर्नर में थ्री लाइन्स दिखेंगी, इन थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सेटिंग्स का आइकन दिखेगा, सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर ही ऊपर ऑप्शन मिल जाएगा अकाउंट सेंटर का, और यहाँ पर मेटा लिखा हुआ है, तो आपको अकाउंट सेंटर पर क्लिक कर देना है। अकाउंट सेंटर पर क्लिक करने के बाद आप अकाउंट सेंटर में एंटर हो जाएंगे। यहाँ पर आपकी प्रोफाइल दिख रही है ऊपर ही ऊपर, नीचे एक आपको एक ऑप्शन दिखेगा पर्सनल डिटेल्स का, तो पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक कर देना है। पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन दिखेगा अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल का, आपको इस पर क्लिक करना है। अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल पर क्लिक करने के बाद आपको ऊपर ऑप्शन दिखेंगे दो, मेमोरियलाइजेशन और डीएक्टिवेशन और डिलीशन। तो हमें अपने अकाउंट को डिलीट करना है और डीएक्टिवेट भी आप यहाँ से कर सकते हैं, वैसे फिलहाल डिलीट करते हैं परमानेंटली। तो आपको डीएक्टिवेशन और डिलीशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके अगर मल्टीपल अकाउंट है फेसबुक के तो वो शो हो जाएंगे, या फिर इंस्टाग्राम अकाउंट से कनेक्ट है फेसबुक अकाउंट तो वो भी यहाँ से शो हो जाएगा, और आप यहीं से इंस्टाग्राम अकाउंट को भी डिलीट कर सकते हैं, फेसबुक के मल्टीपल अकाउंट को भी डिलीट कर सकते हैं। तो आपको कुल मिलाकर जिस अकाउंट को डिलीट करना है उस अकाउंट को सेलेक्ट कर लेना है। फेसबुक अकाउंट है मेरा, इस पर क्लिक किया। इस पर क्लिक करने के बाद आपको दो ऑप्शन मिलेंगे यहाँ पर, डीएक्टिवेट अकाउंट और डिलीट अकाउंट। तो हम अपने अकाउंट को परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं, यानी कि हमेशा हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं, तो आपको डिलीट अकाउंट पर क्लिक कर देना है और नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो आपको यहाँ पर इस पेज पर एक रीजन सेलेक्ट कर लेना है कि आप अपने फेसबुक अकाउंट को क्यों डिलीट करना चाहते हैं, फेसबुक जानना चाहता है ये। तो, तो यहाँ पर एक तरह से आपको कोई भी मतलब ऑप्शन चूज कर लेना है। यहाँ पर यहाँ पर जैसे मैं कर लेता हूँ और I spend too much time on Facebook, इस पर क्लिक किया और आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आप इस पेज पर आ जाएंगे जहाँ पर लिखा हुआ है टाइम स्पेंड ऑन फेसबुक। तो यहाँ पर मैनेज your notifications हैं, इनको आप पढ़ना चाहें तो पढ़ लेना, नहीं तो वही कंटिन्यू पर क्लिक कर देना। कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं यहाँ पर शो हो गया है परमानेंटली डिलीट अकाउंट। यहाँ पर आपको सभी चीज़ शो हो जाएंगी यहाँ पर कि आपका अकाउंट एक तरह से डीएक्टिवेट हो जाएगा, मैसेंजर वगैरह कोई भी आप यूज नहीं कर पाएंगे।
और सभी मैसेज आपके यहाँ पर डिलीट हो जाएंगे। तो कुल मिलाकर आप अपने फेसबुक अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं तो आपको एक और यहाँ पर शो हो रहा है डाउनलोड योर फेसबुक इन्फॉर्मेशन। आपके जो भी फेसबुक पर डेटा है डाउनलोड कर लेना, क्योंकि हो सकता है आपकी बहुत सारी फ़ोटोज़ वगैरह हो, कुछ भी आपका डेटा हो जो आप बाद में पछताएं कि मेरा अकाउंट डिलीट हो गया, मुझे वो चीज़ रिकवर करनी थी। तो उसको मतलब जो भी डेटा को आप डाउनलोड करना चाहें डाउनलोड इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करके यहाँ से डाउनलोड कर लेना। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देना। कंटिन्यू पर क्लिक किया, कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आपको अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड यहाँ पर डाल देना है। मैं पासवर्ड डाल देता हूँ अपने अकाउंट का। पासवर्ड डालने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करते ही आपका अकाउंट यहाँ से लॉग आउट हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर शो हो गया है कंफर्म परमानेंट अकाउंट डिलीशन। आपको फिर से डिलीट अकाउंट पर क्लिक कर देना है। लेकिन ऊपर के मैसेज को मैं आपको बता देता हूँ कि आप अपने अकाउंट को डिलीट करने के शेड्यूल आज यहाँ से कर रहे हैं, मतलब आज की डेट में कर रहे हैं। आज चाहे आप जब भी आप मेरी वीडियो देख रहे हैं उस डेट के बाद 30 दिन के बाद आपका अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। यानी जिस डेट को आप ये प्रोसेस करेंगे उसके 30 दिन तक आपको अपने फेसबुक अकाउंट को किसी भी डिवाइस में लॉगिन नहीं करना है। लॉगिन करते ही आपका अकाउंट फिर से एक्टिवेट हो जाएगा और आपका अकाउंट डिलीट नहीं होगा। अगर आप अपने फेसबुक अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं परमानेंटली तो यहाँ से डिलीट अकाउंट पर क्लिक कर देना। ब्लू कलर में जो शो हो रहा है इस पर क्लिक करते ही 30 दिन तक आपको अपने अकाउंट को लॉगिन नहीं करना है। 30 दिन बाद तो फिर वो लॉगिन होगा ही नहीं। और 30 दिन से पहले अगर आपका माइंड चेंज होता है, भाई मुझे अकाउंट डिलीट नहीं करना था, तो 30 दिन से पहले पहले किसी भी डिवाइस में लॉगिन कर लेना अपने आईडी पासवर्ड से, अकाउंट डिलीट होने से बच जाएगा। तो आपको डिलीट करना है, डिलीट अकाउंट पर क्लिक कर देना, आपका अकाउंट यहाँ से लॉग आउट हो जाएगा और डिलीट हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। और जो भी प्रॉब्लम है आपको मुझे comment कर देना, मैं comment में सभी की हेल्प करता हूँ। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करके जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।